प्रश्न पूछने की बजाय हमें क्या करना है? बाबा ने जो डायरेक्शन दिए हैं कि बाप और वर्से को याद करो, पवित्र बनो और बनाओ, उस पर अटेंशन देना है, है ना। बाबा ने कहा कई बार आपने प्रश्न पूछा और रिस्पॉन्स नहीं गया तो नाराज़ होते हैं, है ना। और फिर कई बार सोचते हैं प्रश्न का उत्तर क्यों नहीं दिया। मुझे याद है अभी पीछे कोई भाई था, बहन थी, पता नहीं व्हाट्सएप पे लिखते थे <coughs> यूट्यूब से देखकर, तो कई प्रश्न पूछते चले जाते, ऐसे में क्या करें, वैसे में क्या करें, ये बात है वो बात है। अब क्या है कि उनको लिखा भी कि आप बाबा को याद करो, लेकिन धीरे-धीरे वो खुद ही प्रश्न पूछते पूछते इतने नाराज़ हो गए कि फिर यूट्यूब पर जाकर ऐसे उल्टा सीधा भी लिखने लगे <laughs> कि आप तो कुछ है ना, वैसे तो मदद करने के लिए बैठे हो लेकिन कोई हेल्प नहीं करते हो, उत्तर तक नहीं देते हो, ऐसे ऐसे लिखने लगे, है ना। तो क्या होता है, वो भी समझ में आता है कि बाबा के सब भ-, भोले बच्चे हैं, <laughs> लेकिन बात क्या है कि कोई प्रश्न पूछते हैं तो लगता है कि प्रश्न का उत्तर मिल जाएगा तो सल्यूशन हो जाएगा, लेकिन बाबा हमें कहते हैं कि इस दुनिया में कोई सल्यूशन नहीं है, इस दुनिया में सल्यूशन एक ही है, क्योंकि जो भी हम विघ्न अनुभव करते हैं, जो भी हमारे जीवन में समस्याएं हैं, उसका मूल क्या है? उसका मूल है आत्मा की स्थिति कमज़ोर है, है ना। तो आत्मा की स्थिति कमज़ोर है तो परिस्थिति बड़ी है, है ना। देखो सतयुग सतयुग होगा, इसलिए नहीं कि वहाँ सब परफेक्ट होगा, इसलिए कि वहाँ आत्मा का संस्कार सतो प्रधान होगा। अगर सतयुग में सब कुछ परफेक्ट है लेकिन आत्मा का संस्कार सतो प्रधान नहीं है तो सतयुग तो जैसे सज़ा हो जाएगी उसके लिए <laughs> है कि नहीं? क्योंकि वहाँ सब कुछ जैसे परफेक्ट है, सब कुछ अच्छा है, मीठा है, तो जिस आत्मा को बोर होने का संस्कार, झगड़ने का संस्कार, दुखी होने का संस्कार है, वो तो वहाँ परेशान हो जाएगी, है ना। वैसे भी कई बार क्या होता है, कलयुग के संस्कार से विचार करते हैं कि सतयुग में जाएंगे तो लगता है वहाँ क्या करेंगे, है ना, क्योंकि वहाँ तो ना फ़ोन होगा, ना टीवी होगा, ना कुछ होगा। तो जिसका विस्तार का संस्कार है, जिसको विस्तार और विकार जिसके संस्कार में है, उसके लिए तो सतयुग भी सतयुग नहीं है। तो बाबा हमें कहते हैं कि प्रॉब्लम कभी भी बाहर नहीं होती, पर संसार हमारी प्रॉब्लम कभी भी नहीं है। हमारी प्रॉब्लम है हमारा संस्कार। और बाबा कहते हैं संस्कार परिवर्तन कोई प्रश्न का उत्तर मिलने से नहीं होते। अब जैसे मानो कोई प्रश्न पूछते, हमें चिंता होती है, तो चिंता कैसे बंद होगी? तो चिंता बंद होने का तो बहुत इजी सोल्यूशन है, आप सोचना छोड़ दो, आप क्यों सोच रहे हो? लेकिन सोचते क्यों हैं? क्योंकि ये जो देह अभिमान है, मोह है, है ना, लोभ है, तो फिर ऐसी आत्मा जिसके अंदर देह अभिमान है, लोभ है, मोह है, उसको बोला कि चिंता छोड़ दो तो चिंता थोड़ी छूट जाएगी। तो हल तो बहुत इजी है, हर बात का सल्यूशन बहुत इजी है, लेकिन बाबा कहते हैं वो सल्यूशन सल्यूशन नहीं है। सल्यूशन क्या है? सल्यूशन है कि हम बाबा को याद करें और हम पवित्र बने। क्योंकि जब हम बाप और वर्से को याद करेंगे, पवित्र बनेंगे, तो आत्मा की स्वस्थिति बदलेगी। और जब स्वस्थिति बदलेगी तब हमारी परिस्थिति के प्रति वृत्ति दृष्टि बदलेगी और हम परिस्थिति से ऊपर उठ सकेंगे। तो इसलिए बाबा कहते हैं कि प्रश्नों का रेस्पॉन्स नहीं मिलता, या कई बार ऐसा समझते हैं, है ना, जैसे अभी देखो मुझे एक माता कहती थी कि मेरी बेटी मुझे बहुत सारी बातें, है ना, बेटी जो है उसकी शादी हो गई है, तो वो बहुत सारी बातें मुझे कहती रहती, ये परेशानी है, ये प्रॉब्लम है, युगल ऐसे करते हैं, सास ऐसे करती है, ससुर इस प्रकार से व्यवहार करते हैं, तो वो बहुत सारी बातें कहती है। तो कहती मैं उसे क्या सल्यूशन बताऊं? तो मैंने कहा जैसे आप अभी मुझे बता रहे हैं तो मेरे पास भी आपका कोई सल्यूशन नहीं है ना, <laughs> लेकिन मैं आपकी बात प्यार से सुन रही हूँ <laughs> और आपको एंड में क्या कहूँगी, बाबा को याद करो। ऐसे ही आप भी सारी बात सुन लेना और कहना बाबा को याद करो, क्योंकि और कोई तरीका नहीं है। तो बाबा हमें कहते हैं कि किसी के प्रश्नों का हल जो है, क्योंकि प्रश्न तो तब आते हैं ना जब हम प्रसन्नचित्त नहीं हैं।
प्रश्नों प्रश्नों का सोर्स क्या है? जब हम प्रसन्नचित्त नहीं हैं, आत्मा जब फुल नहीं है तो प्रश्नों में घिरती है। जब आत्मा प्रसन्नचित्त है तो उसको कोई प्रश्न नहीं आते, उसको लगता है अच्छा नथिंग न्यू, सब जैसा है वैसा है, ठीक है। तो बाबा हमें कहते हैं इसीलिए आत्मा को प्रश्नों के पीछे नहीं पड़ना है। अभी मेजोरिटी तो ये बातें समझ जाते हैं, है ना। जैसे जैसे हम ज्ञान मार्ग में आगे बढ़ते हैं हमें समझ में आता जाता है कि प्रश्नों के हल से हमारा हल नहीं होगा। हल कैसे होगा? जितना हम बाबा को याद करेंगे, पवित्र बनेंगे, हमारी स्वस्थिति बदलेगी, तो आपे ही हम आत्मा कारण स्वरूप से निवारण स्वरूप बन जाएंगे, है ना। आत्मा कारण स्वरूप है तो कई कारण दिखेंगे, आत्मा निवारण स्वरूप बन जाती है। जैसे जैसे हम बाबा की याद में रहते, ज्ञान का विचार सागर मंथन करते, पवित्र बनते, तो आत्मा निवारण स्वरूप बन जाती है। और जब आत्मा निवारण स्वरूप बन जाती तो प्रश्न खत्म हो जाते हैं। तो बाबा ये बताते। और दूसरी बात है मीठे बाबा, क्योंकि बाबा तो है ही ज्ञान का सागर, तो ज्ञान के सागर बाबा से हमें कुछ पूछना नहीं पड़ता। ज्ञान के सागर बाबा की विशेषता क्या है? बाबा तो हमें वो भी समझा देते हैं जो प्रश्न हमें पूछने भी नहीं आते, है ना। जो प्रश्न हमें पूछते भी नहीं आते, उन प्रश्नों का भी हल हमें बाबा बिना पूछे ही बता देते हैं। लेकिन उन प्रश्नों के हल जो बाबा हमें जो राजयोग की विधि सिखा रहे हैं, हल कहाँ है? राजयोग की विधि में सारा हल है, ज्ञान स्वरूप गुण स्वरूप बनने में सारा हल है। तो वो जो हल बाबा दे रहे हैं, उस सल्यूशन को अगर हम अप्रिशिएट नहीं करते और हम सोचते हैं कि हम ज्ञानी योगी बने बिना, पवित्र बने बिना कोई शॉर्टकट ले आए और अपनी प्रॉब्लम का सल्यूशन निकल आए, तो बाबा कहते हैं ऐसा कोई शॉर्टकट है नहीं, ज्ञानी योगी पवित्र तो बनना ही पड़ेगा। तो बाबा कहते हैं इसीलिए मैं तो तुम्हें आकर बिना पूछे ही सारे सल्यूशन स्वरूप निवारण स्वरूप बनने की विधि सिखा रहा हूँ, तुम उस पर ध्यान दो। बाबा ने कहा ना, पवित्र बनते नहीं हैं, योग करते नहीं हैं और फालतू प्रश्न पूछते रहते हैं।
तो पवित्र बनेंगे नहीं, योग करेंगे नहीं तो सारे प्रश्न फालतू हैं, है ना। उन उन प्रश्नों का भी कोई अर्थ नहीं है और उनका जो सल्यूशन भी दिया जा रहा है उसका कोई अर्थ नहीं है, क्योंकि जब तक आत्मा में शक्ति नहीं है, और शक्ति तो मिलेगी राजयोग से, तो जब तक बाबा जो हमें सिखा रहे हैं, डायरेक्शन दे रहे हैं, उस पर अटेंशन नहीं है, तो कितना भी हम चाहें सल्यूशन नहीं निकलेगा। तो ये बात ध्यान में रखनी है। फिर बाबा हमें कहते कि बाबा हमें, बाबा हमारे लिए रुद्र ज्ञान यज्ञ रचते हैं, है ना, और इस रुद्र ज्ञान यज्ञ से हमें पवित्र बनना है। अब आप देखो कि ये जो पवित्र बनना है, आज ये भी कहा कि योगी बनो, पवित्र बनो, तो पवित्र कैसे बनते हैं, है ना। तो पवित्र बनने की विधि क्या है? तो एक तो होता है कि जो विकारी चलन छोड़ देना, ब्रह्मचर्य है, शुद्ध अन्न है, है ना, या देखना सुनना पवित्र कर देना, ये तो एक बात है, है ना, कि एक तरफ बाबा हमें कहते हैं कि योगी बनने के लिए भी आत्मा को क्या चाहिए? योगी बनने के लिए भी जो चार पाए पर योगी बैठा है, शुद्ध अन्न, ब्रह्मचर्य, दिव्य गुण और सत्संग, ये ना हो तो योगी नहीं बन सकते, क्योंकि जहाँ ब्रह्मचर्य नहीं वहाँ जो तन जो है, है ना, शरीर जो है, वो उसकी वो बुद्धि को इतना खींचेगा कि आत्मा बुद्धि की उड़ान भरकर बाबा के पास जाकर नहीं बैठ सकते। तो जहाँ ब्रह्मचर्य नहीं वहाँ देह में आत्मा फंसी रहेगी, तो ऐसी आत्मा बाबा को याद नहीं कर सकती। तो इसलिए ब्रह्मचर्य पवित्रता का फाउंडेशन अनिवार्य है। फिर शुद्ध अन्न भी योगी बनने के लिए बहुत आवश्यक है, क्योंकि शुद्ध अन्न की परिभाषा क्या है? शुद्ध अन्न की परिभाषा है जो भोजन बाबा की याद में बनाया जाता है, बाबा की याद में परोसा जाता है और बाबा की याद में स्वीकार किया जाता है, और जिसमें तमो प्रधान तत्वों की वाइब्रेशन नहीं है, जो बन जिसका इंग्रेडिएंट जो है वो ऐसा नहीं है कि किसी को मार कर काट कर या शोषण कर कर वो अन्न जो है वो लाया गया है। तो बाबा कहते हैं ये शुद्ध अन्न, क्योंकि जो अन्न की वाइब्रेशन होती है और जिस जिसकी याद में अन्न पकाया जाता है, जिसकी याद में भोजन बनाया जाता है, खाने वाले को भी उसकी याद आती है, है ना। आप बहुत सिंपल सी ये बात है, आप देख लेना, जैसे आ, कभी ऐसा होता है कि जब कोई व्यक्ति है, है ना, मानो घर में केक बना या कोई मीठा बना, है ना, और कहेंगे मेरे बच्चे को बहुत पसंद था मीठा, ये वाला मीठा बहुत शौक से खाता और अभी तो हॉस्टल चला गया है, तो आज उसको जब ये मीठा बना रही थी वो बच्चा बहुत याद आया। तो आप देखना खाते खाते आपको भी वो बच्चा ही याद आएगा। <laughs> क्यों? क्योंकि वो जिसकी याद में बनाया गया है उसी की याद दिलाएगा। और आप देखो कि कितनी बड़ी बात है कि ये जो श्रेष्ठ कर्म और भ्रष्ट कर्म में सारा अंतर किसका है, किसकी याद में कर्म करते हैं। जैसे बाबा हमें कहते हैं कि जब हम बाबा की याद में भोजन बनाते हैं तो भोजन ब्रह्मा भोजन बन जाता है, और जब वही भोजन किसी होटल में बनता है इस वृत्ति से कि इसको बेचकर पैसा कमाना है, तो वही भोजन जो है वो हमारी लोभ की वृत्ति को जागृत करता है या <coughs> असंतुष्टता की वृत्ति को जागृत करता है। तो बाबा हमें कहते हैं कि ये जो अन्न का कनेक्शन है मन के साथ, ये बहुत डीप है। जैसे आजकल आप देखो इतनी लोभ की वृत्ति क्यों बढ़ती है, क्योंकि जो भोजन बनता है वो बेचने के इरादे से है ना। आजकल सभी कहाँ खाते हैं, ज़्यादातर बाहर से भोजन। जो ब्राह्मण है उनको तो कर्म की गति समझ आ गई, लेकिन बाकी दुनिया में क्या होता, बाहर से भोजन खाते हैं। अब बाहर से भोजन खाएंगे तो भोजन बनाने वाला जो है उसको तो ये है कि ये भोजन कमाई का साधन बने, वो तो लोभ और असंतुष्टता से बना रहा है, ये बिके तो पैसा आए, तो उसी वृत्ति को खाने वाला भी अनुभव करता है। इसीलिए आज हर एक व्यक्ति के अंदर असंतुष्टता या लोभ की वृत्ति बढ़ती जा रही है। तो बाबा हमें कहते हैं पवित्रता में ये स्थूल बातें बहुत इम्पोर्टेंट है। एक ब्रह्मचर्य, दूसरा शुद्ध अन्न, तीसरा सत्संग। बाबा कहते हैं हम बच्चों का वायदा है बाबा से, एक तुम्ही से सुनूं, तुम्ही संग बैठूं, तुम्ही संग खाऊं, तुम्ही को दिल का हाल सुनाऊं, है ना। तो बाबा से ही सुनना है, बाबा को ही देखना है, बाबा को ही सुनाना है। तो बाबा कहते हैं रोज़ की मुरली हम सुबह सुबह सुनकर अपने मन बुद्धि को मुरली के चिंतन में बिजी रखें, ये भी पवित्रता के लिए अनिवार्य है। अगर हमारा मन बुद्धि फ्री है, है ना। तो जैसे स्थान फ्री होता है, कोई मैदान है, फ्री है, तो वहाँ पर क्या होता है, घास फूस उगी आएंगे। तो बाबा कहते हैं ऐसे ही मन बुद्धि को अगर प्रोग्राम नहीं दिया है, मुरली सुनकर मुरली के पॉइंट्स में बिजी नहीं किया है, तो नेचुरल है कि मन बुद्धि जो है वो पुरानी दुनिया में भटकेगा, मैं और मेरेपन में जाएगा। तो बाबा कहते पवित्रता के लिए तीसरी बात भी बहुत अनिवार्य है, सत्संग की। सत्संग माना एक बाबा की मुरली सुनना और एक बाबा की ही याद और मुरली के चिंतन मनन में मन बुद्धि को बिजी रखना। तो समझ आ रही है पवित्रता के क्या क्या है ना डायमेंशंस है। फिर बाबा कहते हैं दिव्य गुण, अपनी वाणी को, अपनी वृत्ति को, दृष्टि को, है ना, दिव्य गुण संपन्न बनाना। जैसे छोटी सी बात है, वाणी के लिए बाबा ने दिव्य गुण क्या दिया है? वाणी के लिए दिव्य गुण है मधुरता। अगर मधुरता नहीं, मुख से कोई भी कटु शब्द, और आजकल क्या है वाणी के अलावा आजकल तो मुख से कोई बोलता नहीं है ना, आजकल तो टाइपिंग टाइपिंग चलता है, है ना, तो लिखते हैं। तो आप किसी को कुछ लिख रहे हैं, व्हाट्सएप कर रहे हैं, कोई और सोशल मीडिया से लिख रहे हैं, या आप मुख से बोल रहे हैं, तो जब भी आप अपने आप को एक्सप्रेस करते हैं, अगर आपकी वाणी में, आपकी लिखावट में, आपके जो भी आप कन्वे कर रहे हैं उसमें मधुरता नहीं है, या आप कटु बोल रहे हैं या कुछ एक्स्ट्रा बोल रहे हैं जो अनावश्यक है, व्यर्थ है बोल, मीठा नहीं है, तो फिर क्या होता, ऐसे बोल हमारे कर्म की गति ऐसी बनाते कि फिर वो आत्मा बाबा की याद में बैठना चाहे तो बैठ नहीं पाती। आपने ये अनुभव सबने किया होगा, है ना, किसी को एक शब्द भी एक्स्ट्रा कह देते हैं जो चलता है, नहीं कहना चाहिए था, तो फिर उसके बाद योग नहीं लगता। तो पवित्रता में हर अंग के लिए दिव्यता चाहिए। कुछ ऐसा देख लें जो पतित है, है ना, कोई ऐसी बात सुने, किसी की निंदा सुनते हैं, किसी की ग्लानि सुनते हैं, किसी के अवगुण देखते हैं, तो वो सारी बातें हर अंग के लिए, मन बुद्धि के लिए जो दिव्य धारणाएं बाबा ने दी हैं, अगर हम उन बातों पर पक्के नहीं रहते तो फिर योग नहीं लगता। तो बाबा कहते हैं पहले तो पवित्रता योगी बनने के लिए भी अनिवार्य है। ऐसा नहीं कि ऐसे ही योगी बन जाएंगे। जो आत्मा ये चार बातों पर अटेंशन नहीं देती, सत्संग, दिव्य गुण, शुद्ध अन्न और ब्रह्मचर्य, उस बच्चे का योग नहीं लगता। तो ये पहली चीज़ है ना। फिर बाबा कहते हैं जब योग लगता है जब आत्मा योगी बनती है तो योगी बनने से बुद्धि का ताला खुलता है, और जब बुद्धि का ताला खुलता है तो आत्मा श्रीमत प्रमाण, डायरेक्शन प्रमाण सेवा करना या सफल करना सीखती है, है ना। तो एक होता है बाबा को पहचान कर स्वपुरुषार्थ के हिसाब से पवित्र बनना, है ना, ब्रह्मचर्य की धारणा करना, सत्संग रोज मुरली पर अटेंशन देना या दिव्य गुण धारण करना, भोजन शुद्ध करना। लेकिन ये तो चलो मेजॉरिटी ब्राह्मण कर भी लेते हैं, लेकिन जैसे जैसे इन धारणाओं के आधार से हम योगी बनते हैं, ये फाउंडेशन है, उसके बाद योग भी लगाना पड़ेगा। जितना हम अपने को आत्मा समझ बाबा को याद करने में तत्पर रहते हैं, है ना, क्योंकि ऐसा नहीं बस शुद्ध भोजन है तो या योग लग जाएगा, नहीं, शुद्ध भोजन रखा, ब्रह्मचर्य में चले, लेकिन बैठकर बाबा को याद करते भी हैं या चलते फिरते या कर्म करते अटेंशन रखते हैं। अगर नहीं रखते तो योग कैसे लगेगा? तो जब पवित्रता का फाउंडेशन रखते योगी बनते, तब धीरे धीरे हमारे अंदर के जो विकार हैं, विकर्म विनाश होते, विकार दग्ध होते, और जब विकार दग्ध होते तो पुरानी दुनिया से लंगर उठता है, है ना। सेवा करने के लिए पहली चीज़ क्या चाहिए? वैराग्य। जो बेहद का वैरागी नहीं है, जिसकी बुद्धि इस पुरानी दुनिया में लटकी हुई है, चाहे काम विकार के रूप से, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, किसी भी रूप से, तो वो आत्मा जो है वो सेवा नहीं कर सकती, क्योंकि उसका तो सब कुछ, उसका तन मन धन कहाँ लग रहा है, उसकी लोभ की वृत्ति, मोह की वृत्ति की पुष्टि करने में। तो बाबा हमें इसीलिए कहते हैं कि जब हम आत्मा ये मूल धारणाएं रखकर योगी बनते हैं तो उस योग के आधार से हमारे अंदर विकर्म विनाश होते हैं, और जब विकर्म विनाश होते तो आत्मा के अंदर वैराग वृत्ति जागती है, आत्मा नष्टमोहा बनती है, विकारों से फ्री बनती है। और ऐसी आत्मा जो नष्टमोहा है, जिसका वस्तु व्यक्ति वैभव <coughs> पुरानी दुनिया से बुद्धियोग निकला हुआ है, ऐसी आत्मा फिर तन मन धन ईश्वरीय सेवा में स्वाहा करती है। और जब हम स्वाहा करते हैं तो जैसे कहते हैं ना, अग्नि में सब कुछ पवित्र बनता है। तो बाबा कहते हैं इस ज्ञान यज्ञ में जो बाबा ने रचा है, जब हम अपना पुराना तन मन धन स्वाहा करते हैं तब जाकर हमारा पुण्य का खाता बनना शुरू होता है, है ना। तो पहले है स्थूल धारणाएं रखना, फिर इतना योगी बनना कि बुद्धि का ताला खुले, तब हम जाकर निमित्त भाव, निर्माण भाव से सेवा करने लगते हैं, अपना सब कुछ स्वाहा करते हैं। और जब स्वाहा करेंगे तो इस ज्ञान यज्ञ में जब हम आहुति डालते हैं, स्वाहा करते हैं, तो सब कुछ पवित्र बनता है। तन मन धन स्वाहा करने से तन मन धन पवित्र बनता है, है ना। तो बाबा कहते हैं ये। और सबसे बड़ी जो बात है, आप देखो, वैसे तो बाबा हमें कहते हैं कि सेवा करने में बहुत इजी विधि क्या है। एक तो यज्ञ सेवा होती है जो हम, है ना, सेंटर मधुबन को सपोर्ट करते हैं अपने तन मन धन से। दूसरा बाबा कहते हैं गृहस्थ व्यवहार में रहते जैसे हम कर्मयोगी बनकर, ट्रस्टी बनकर चलते हैं तो वो सेवा में जमा होता जाता है। लेकिन आप सोचो कि गृहस्थ व्यवहार में रहते अगर हम चार्ट मेंटेन करें कि कितना हम हर कर्म ट्रस्टी होकर करते हैं, तो पता चलेगा कि ट्रस्टी होकर नहीं करते, मैं पन मेरे पन से करते हैं। लेकिन जितना योगी बनेंगे और मैं पन मेरा पन योग अग्नि में स्वाहा होगा ना, तो गृहस्थ व्यवहार में रहते भी हम जो नॉर्मल जो रोज़ का कार्य करते हैं ना, चाहे धंधा आदि करते हैं, बच्चों को संभालते हैं, भोजन बनाते हैं, वो भी इतनी कर्म योगी और ट्रस्टी अवस्था में होगा कि वो भी सेवा के खाते में जमा होता जाएगा। और बाबा कहते हैं ऐसी आत्मा से चाहे आप गृहस्थ व्यवहार में भी रहते होंगे, लेकिन हर एक आत्मा जो आपको देखेगी ना, उनको लगेगा ये विशेष है। आप भले, है ना, भले बैठे हैं अपने गृहस्थ व्यवहार में, लेकिन हर एक आत्मा को भासना भी आएगी ये दिव्य है, ये विशेष है। तो बाबा कहते हैं लेकिन उसके लिए जो राइट विधि है वो अपनानी पड़ेगी। जितना हम अपने को योग अग्नि से पवित्र बनाएंगे, विकारों को स्वाहा करेंगे, उतना हमारे अंदर, क्योंकि विकार नष्ट हो गए तो वृत्ति पवित्र होती, हमारे कर्म पवित्र होते जाते और हम पवित्र दुनिया की स्थापना में मददगार बनते जाते। तो ये बाबा ने आज हमें सुनाया। और बाबा हमें कहते हैं कि दुनिया में हर एक समझते हैं कि भगवान चाहते हैं हम उनकी पूजा करें, है ना। मनुष्य क्या सोचता है, भगवान के पाँव धोकर पिए, है ना, या हम पूजा अर्चना करें, कीर्तन भजन करें तो भगवान बहुत खुश होते हैं। कहते हैं राम नाम जपने से, है ना, प्रभु खुश होते हैं। लेकिन बाबा कहते हैं कि मेरे तो पाँव ही नहीं हैं, तो तुम मुझे पूजा, तुम मेरी पूजा कर ही नहीं सकते। <laughs> दूसरा बाबा कहते हैं मेरे तो कान भी नहीं है, तो तुम जो मेरी महिमा करोगे या कीर्तन भजन करोगे वो तो मुझे सुनाई नहीं देगा। तो बाबा हमें कहते हैं कि मैं तो एक निराकार ज्योति बिंदु आत्मा हूँ।
है ना। और मुझ तक, मुझसे संबंध कैसे बनता है? जब तुम मुझे याद करते हो, जब तुम मन बुद्धि को मुझ पर एकाग्र करते हो, तब जाकर तुम्हारा मेरा संबंध बनता है। तुम अगर पाँव धो तो मेरे पाँव नहीं हैं, भजन गाओ तो मेरे कान नहीं हैं, है ना। तुम नृत्य करो मेरे लिए, मेरी आँखें नहीं हैं, मैं देखता नहीं। तो मेरे तक क्या पहुँचती है? तुम्हारी मन बुद्धि के उद्गार। और जब तुम अपने को आत्मा समझ, मन बुद्धि को इस दुनिया से उपराम कर मुझे याद करते हो, तभी मैं तुम्हारी झोली भर सकता हूँ। तो बाबा हमें भक्ति मार्ग में जो हम भगवान के बारे में समझते हैं कि किस विधि से भगवान से हमारा संबंध बने, और यहाँ बाबा जो हमें समझाते हैं कि मैं कौन हूँ, कैसा हूँ और मुझसे तुम्हारा संबंध किस विधि से बनेगा, उसमें ज़मीन आसमान का अंतर है। और फिर बाबा हमें कहते हैं कि मैं ये नहीं चाहता कि तुम मेरे पाँव पड़ो या मेरे पाँव पूजो, है ना। मैं, मेरी जो इच्छा है, मेरी तो एक ही आस है कि मैं विश्व परिवर्तन कर रहा हूँ, उसके लिए मैंने ये ज्ञान यज्ञ रचा है। इस ज्ञान यज्ञ में तुम भी अपनी पवित्रता की आहुति डालो, तुम भी अपने को स्वाहा करो। जो तन मन धन तुम्हारा पतित दुनिया में स्वाहा हो रहा था, उसको वहाँ से निकाल इस यज्ञ में स्वाहा करो। ये जो ज्ञान अग्नि है, तो बाबा कहते हैं ना, ज्ञान के आधार से जितना योग करेंगे, जितना बुद्धि का ताला खुलेगा, तो वही जो हमें पतित बना रहा था, रावण मत पर तन मन धन लगाने से पतित बन रहे थे, वही तन मन धन जब हम ईश्वरीय सेवा में लगाते हैं तो हम पवित्र बनते जाते हैं। तो ये बाबा की आज श्रीमत है कि जो तुम मुझे समझते हो, जैसा समझते हो वैसा मैं नहीं हूँ, जो तुम मेरे डायरेक्शन समझते हो वो डायरेक्शन मैं नहीं देता। अब आज बाबा हमें और बहुत अच्छी एक गाइडेंस देते हैं कि हमारे अंदर इतनी बेहद की भावना हो, इतनी बेहद की शुभ कामना हो, हम अपने को इतनी बेहद की सेवा के निमित्त समझें कि हमारे से हर एक को अपनेपन की भासना है, है ना। हर एक को ऐसा लगे जैसे मेरा बाबा कहते हैं, ऐसे मेरा भाई या मेरी बहन, ऐसे भासना उनको आनी चाहिए। तो अब आप सोचो कि ये जो अपनेपन की भासना है, ये लौकिक परिवार वालों को भी आ रही है। <laughs> हर एक को तो बाद में आएगी, है ना, लेकिन लौकिक परिवार वालों को तक वो भासना नहीं आ रही, तो इसका मतलब उसका सारी जड़ कहाँ है? तो बाबा कहते हैं हमारी वृत्ति में जड़ है। देखो जैसे छोटी सी बात है, जब हम अपने को आत्मा समझेंगे तो सामने वाली आत्मा भी हमें अपना समझेगी। लेकिन जब हम अपने को अलग समझते हैं, अब देखो जैसे हम किस दुनिया से आते हैं, देह अभिमान की दुनिया से, और देह अभिमान की दुनिया में हमें क्या सिखाया जाता है कि जितना आप दूसरे से अलग हैं उतने आप विशेष हैं, है ना। तो बाबा हमें कहते हैं विशेष भी बनना है, लेकिन इस बात से नहीं कि मुझे मैं दूसरे से अलग हूँ। बाबा कहते हैं मैं एक आत्मा हूँ, मेरी विशेषता भी मेरे अंदर रहे, मैं श्रेष्ठ हूँ, दिव्य हूँ, वो भी ठीक है, लेकिन मुझे इस समानता को भी याद रखना पड़ेगा कि हर एक एक आत्मा है, चाहे किसी की बुद्धि कैसी भी हो, शरीर कैसा भी हो, कोई कोई भाषा बोलता है, किसी भी धर्म में है, लेकिन हर एक कौन है, एक आत्मा है। तो बाबा कहते हैं जब हम इस बात का बहुत अभ्यास करते हैं कि मैं एक आत्मा हूँ, मैं आत्मा बाबा की याद से विशेष बन रही हूँ, वो दूसरी बात है, लेकिन पहले मैं एक आत्मा हूँ और हर एक एक आत्मा है। चाहे आपके आसपास कोई ऐसा है जो ज्ञान नहीं सुनता, जो बाबा की निंदा भी करता है, तो भी वो कौन है, तो भी वो एक आत्मा है। तो इतना हमारे अंदर जब आत्मिक भाव होता है ना कि चाहे कोई कैसा भी है, है तो आत्मा, है तो ईश्वरीय संतान, तो जब हम उनको, उनके और हमारे अंदर जो भेद है उसको पार करके जो हमारे अंदर समानता है, है तो हमारे अंदर विशेषता, अलग हम हैं क्योंकि हम बाबा के बच्चे हैं, तो हमारे अंदर जो समझ है, शिक्षाएं हैं, वो उनके पास नहीं है। तो उस समानता को जब हम बुद्धि में रखते हैं कि भले ही मैं आज ईश्वरीय पालना में पल रही हूँ तो मैं भाग्यवान हूँ, तकदीरवान हूँ, ये सामने वाली आत्मा हो सकता है इतनी तकदीरवान नहीं है, लेकिन फिर भी ये है कौन? ये है ईश्वरीय संतान, ये आत्मा है। तो ये भी फैक्ट है कि हम अलग-अलग हैं, एक नहीं है। एक है क्या? हम, हम और आप एक हैं, है ना? हम कोई भी दो आत्माएं एक नहीं है, क्योंकि सबके अंदर का जो पार्ट है वो अलग-अलग है। तो हम कई लेवल्स पर अलग-अलग हैं, लेकिन कोर लेवल पे हम एक भी हैं, क्योंकि हम सभी आत्मा हैं और सभी बाबा के बच्चे हैं। तो बाबा कहते हैं जब ये दोनों बातें याद रखते हैं ना कि मैं विशेष हूँ, मैं दिव्य हूँ, लेकिन मैं हूँ तो आत्मा और ये भी आत्मा है, और जो पिता मेरा है वही पिता इसका भी है। जब इस बात को आप बहुत अंदर बुद्धि में रखते और इस आधार से आपकी वृत्ति दृष्टि रहती, तो सामने वाले को आपसे बहुत अपनेपन की भासना आती है। और इसके लिए भी हमें बहुत तैयारी करनी पड़ती है, क्योंकि ये नेचुरली नहीं आता। हम ऐसी दुनिया में रहते हैं जहाँ धर्म भेद, भाषा भेद, मत भेद, है ना, जाति भेद, तो कितना सारा है ना, देश का भेद, हर प्रकार के भेद हमारी बुद्धि में रहते थे। तो अब उन सारे भेदों को पार करके हर एक आत्मा है और मैं भी एक आत्मा हूँ और हम दोनों ईश्वरीय संतान हैं, इसको पक्का करना है। मुझे याद है एक बार ना बहुत साल पहले जब इतना कोर्स नहीं कराया था ज़्यादा, थोड़ा ही कोर्स कराया था दो चार आत्माओं को, तो ऐसा हुआ कि एक बहन आई, तो वो जापान से आई थी और वो बहुत थोड़ा हिंदी बोलती थी और जाप बहुत थोड़ा इंग्लिश बोलती थी और जापानीज़ बोलती थी। तो जब वो आई तो मेरे अंदर पहले एक संकल्प चला, है ना, क्योंकि इतनी बेहद की वृत्ति नहीं थी, तो लगा कि कैसे समझेंगे, क्योंकि वो तो जापानी बोलेंगे और हम तो जापानी जानते नहीं हैं, तो फिर कैसे उसके साथ कम्युनिकेट करेंगे। फिर मैंने बाबा को याद किया और बाबा ने जैसे प्रेरणा दी कि आत्मा तो सिर्फ कानों से थोड़ी सुनती है, <coughs> आत्मा तो दिल की बात भी सुनती है ना, आत्मा का कनेक्शन तो मन बुद्धि का है। तो भले ही आप उनकी बात कानों से ज़्यादा नहीं समझ पाएंगे, जो जो वो भाषा कह रहे हैं वो नहीं समझ पाएंगे, लेकिन भावना आप समझ सकते हैं। और आप जब बाबा की याद में उनको सुनाएंगे तो वो भी आपकी भावना समझ सकेंगे। तो मुझे याद है कि वो पहला पहला कोर्स था जो ऐसे दूसरे धर्म दूसरी भाषा बोलने वाले के साथ था। और जब इत, जब उस वृत्ति की तैयारी की <coughs> तो मुझे याद है चौथे दिन तक तो हम लोग एक दूसरे के साथ हंसी मजाक भी कर पाते थे, है ना, जबकि भाषा भेद इतना था। तो बाबा हमें कहते हैं कि ये जो मैं आत्मा हूँ और आत्मा एक दूसरे के साथ जब कनेक्शन करती है तो भावना और शुभकामना ये पहले कम्युनिकेट होती है। हम हमेशा क्या कहते हैं, हमारे संकल्प पहुंचते हैं। संकल्प की भावना की तो कोई भाषा नहीं होती ना, संकल्प या भावना की कोई लिमिटेशन नहीं होती। तो बाबा कहते हैं अगर कोई आपकी भाषा भी नहीं समझ सकता तो भी इशारे से भी समझाएंगे ना, मैं आत्मा हूँ ये बाबा है, तो भी समझ जाएंगे। तो बाबा कहते हैं लेकिन उसके लिए अपने अंदर की स्थिति, क्योंकि नियम कहता है We perceive as we are, जैसे हमारी अवस्था है वैसा हम दूसरे को भी देखते हैं। तो जितना हमारे अंदर ये पक्का होगा कि मैं एक आत्मा हूँ, ईश्वरीय संतान हूँ, और हर एक आत्मा, चाहे हमारा पार्ट अलग है, संस्कार अलग है, लेकिन हम आत्मा हैं और ईश्वरीय संतान हैं। हर आत्मा के अंदर मन बुद्धि है, हर आत्मा का पिता एक है, तो हर आत्मा अपने पिता का ज्ञान समझ सकती है। जब इसको अंदर रखते हैं तो सामने वाले को भी ये फीलिंग आती है कि हम और आप एक हैं। और बाबा कहते हैं ऐसे जो बच्चे होते हैं वो बाप समान हो जाते, क्योंकि जैसे सबके दिल से निकलता है मेरा बाबा, ऐसे आपके लिए भी निकलेगा मेरा भाई या मेरी बहन। अच्छा, ओम शांति।